जय हिंद, नमस्कार सभी साथियों का एक बार फिर से Ssc Reasoning Gk YouTube चैनल पर स्वागत है। तो साथियों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने ग्रुप डी का रिजल्ट तो जारी कर दिया। तो ग्रुप डी के रिजल्ट के बारे में डेली कुछ न कुछ नई खबर सुनने को मिल रही है। तो मैं आज आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने लेकर आया हूँ, तो पूरी गहराई से बात करेंगे। तो साथियों, सभी वीडियो में लास्ट तक बने रहना और जिस साथी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जल्दी ही हम अपने चैनल पर हरियाणा पुलिस की जो तैयारी है वो शुरू करने वाले हैं, तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर देना। तो साथियों, जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, इसका जो अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी, उन्होंने क्या कहा है कि अन्य सभी वर्ग, दिव्यांग कैटेगरी और एक्स सर्विसमैन का रिजल्ट ऐसे होगा जारी कि जो रिजल्ट है वो कैसे जारी किया जाएगा कि जो फर्स्ट प्रायोरिटी है नौकरी देने में तो वो किसको दी जाएगी, एक्स सर्विसमैन को और सभी कैटेगरी और दिव्यांग व्यक्तियों को, कि किसको सबसे पहले नौकरी की फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाएगी। तो इसके बारे में पूरी गहराई से बात करने वाले हम। तो देखते हैं कि खबर क्या है आज की। तो सभी साथी वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना, बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण जानकारी है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप डी सीटी पास उम्मीदवारों में से लगभग छप्पन हजार उम्मीदवारों से विकल्प मांगने का फैसला लिया है। तो जो पोर्टल वो कितने उम्मीदवारों के लिए खुलेगा, लगभग छप्पन हजारों के लिए। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने विस्तारित रिजल्ट आयोग के पास भेज दिया। जो एनटीए उसने रिजल्ट आयोग के पास भेज दिया है। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि विस्तृत रिजल्ट से ग्रुप डी के तेरह हजार छह सौ सत्तावन पदों का चार गुना लगभग छप्पन हजार उम्मीदवारों को विकल्प के लिए चयनित किया जाएगा। इन चार गुना से ही विकल्प मांगे जाएंगे। अगले सप्ताह कैटेगरी अनुसार रोल नंबर के साथ इन उम्मीदवारों की कैटेगरी सब कैटेगरी अनुसार सूची सार्वजनिक कर दी जाएगी। अगले सप्ताह ही पोर्टल खोल दिया जाएगा। तो जो पोर्टल वो कब खोल दिया जाएगा, अगले सप्ताह में, जिसमें यह शॉर्ट लिस्ट में चार गुना उम्मीदवार विकल्प भर सकेंगे। उन्होंने बताया कि ग्रुप डी के पदों का विज्ञापन भी अगले सप्ताह जारी कर दिया जाएगा। तो विकल्प में पूछा जाएगा कि क्या उम्मीदवार ग्रुप डी पोस्ट पर चयनित के इच्छुक है। तो जो पोर्टल खुलेगा तो उसमें सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि आप ग्रुप डी की जो पोस्ट है क्या इसके इच्छुक है। अगर नहीं भर देता है तो पोर्टल यहीं बंद हो जाएगा। तो साथियों, अगर आपने उसके अंदर नो कर दिया तो उसी टाइम पोर्टल क्या है, बंद हो जाएगा आपका। तो ऐसे अभ्यर्थियों के नाम की पर ग्रुप डी के लिए विचार नहीं होगा। तो जो नो कर देगा तो उनके लिए ग्रुप डी की नौकरी है जो, इसके लिए कोई विचार नहीं रहेगा, तो उसको आउट कर दिया जाएगा। अगर हाँ कर दिया तो विकल्प पूछा जाएगा कि किन पद कि किन पदों पर उम्मीदवार चयनित नहीं होना चाहते। तो उसमें आपसे पूछा जाएगा कि जो जो पद दिए होंगे तो किस किस पद पर आप चयनित नहीं होना चाहते, और इसके साथ यह भी पूछा जाएगा कि किस पद पर चयनित होना चाहते हैं, कौन सी नौकरी आप ग्रुप डी की लेना चाहते हैं, तो ये भी आपसे इसमें पूछा जाएगा। अभी तेरह हजार छह सौ सत्तावन पद है, मगर आगे भी इसी सीटी से पद भरे जाएंगे। तो साथियों, अभी तेरह हजार छह सौ सत्तावन पद है वो भरे जाएंगे और आगे जो भी पद ग्रुप डी के निकलते हैं तो वो इसी सीटी के आधार पर उनको भरा जाएगा। तो देखते हैं आगे क्या कहा।
भोपाल सिंह ने कहा कि विज्ञापन के अनुसार ग्रुप डी के कुल तेरह हजार छह सौ सत्तावन पद हैं, इनमें पाँच हजार आठ सौ पचहत्तर जनरल कैटेगरी के और सत्ताईस सौ तीस है जो पद वो अनुसूचित जाति के और इक्कीस सौ तिरासी पद वो बीसीए के और पंद्रह सौ चार पद बीसीबी और तेरह सौ अड़सठ पद ईडब्ल्यूएस के कैटेगरी के हैं। मगर जब तक ग्रुप डी का नया सीटी आयोजित नहीं हो, हो जाता तब तक भविष्य में जितने भी ग्रुप डी के पद आयोग के पास आएंगे तो ग्रुप डी के इसी सीटी से उन्हें भरा जाएगा। तो साथियों जितने भी आगे जब तक अगला सीटी नहीं होगा, जब तक जितने भी ग्रुप डी के पद की वैकेंसी निकलेंगी तो वो इसी सीटी जिन बंदों ने सीटी पास की है तो उन्हीं को इसमें सेलेक्ट किया जाएगा। तो साथियों आज का जो वीडियो था उसको बनाने का जो मकसद था वो यही मकसद था कि दिव्यांग कैटेगरी और एक्स-सर्विसमैन का रिजल्ट ऐसे होगा जारी, कि जो दिव्यांग कैटेगरी और एक्स-सर्विसमैन का रिजल्ट है तो वो कैसे जारी होगा। तो इसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाया, तो इसको ध्यान से देखना कि रिजल्ट कैसे जारी होगा। अध्यक्ष भोपाल सिंह ने बताया कि ग्रुप डी के चार गुना शॉर्ट लिस्ट में दिव्यांग कैटेगरी के सभी पास उम्मीदवार शामिल हो गए, यानी जिन्होंने चालीस फीसदी अंक प्राप्त किए हैं वह शॉर्ट लिस्ट में है। और उन्होंने बताया कि इसी तरह एक्स-सर्विसमैन की सब कैटेगरी के न्यूनतम चालीस फीसदी अंक प्राप्त करने वाले सभी उम्मीदवार शॉर्ट, शॉर्ट लिस्ट में शामिल है, यानी कि सभी दिव्यांग कैटेगरी के और सभी एक्स-सर्विसमैन इसमें शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं। उन्होंने बताया कि एक्स-सर्विसमैन में सबसे पहले नौकरी उन्हें मिलेगी जिनके पिता की मृत्यु शहीद होने के दौरान हुई है और दूसरे नंबर पर जो एक्स-सर्विसमैन नौकरी के दौरान घायल हुआ है। तो जो फर्स्ट प्रायोरिटी वो किसकी, किसको दी जाएगी कि जिसका पिता शहीद हुआ है, यानी कि ड्यूटी के दौरान जो शहीद हुआ, और दूसरे नंबर की, पर किसको प्रायोरिटी दी जाएगी कि जो एक्स-सर्विसमैन नौकरी के दौरान घायल हुआ है, तो उनको फर्स्ट प्रायोरिटी और सेकंड प्रायोरिटी इस ग्रुप डी की वैकेंसी के अंदर, सर्विस के अंदर दी जाएगी। तीसरे नंबर पर एक्स-सर्विसमैन, तो तीसरे नंबर पर प्रायोरिटी दी गई वो एक्स-सर्विसमैन को, और चौथे नंबर पर जो एक्स-सर्विसमैन के डिपेंडेंट है उनको प्रायोरिटी दी गई, और पांचवें नंबर पर स्वतंत्रता संग्राम के फाइटर जो उनको लिया जाएगा। इन कैटेगरी में जिस किसी भी आवेदक ने आवेदन फॉर्म के दौरान कोई गलती की है तो वह उम्मीदवार आयोग से संपर्क कर सकता है। अगर किसी ने फॉर्म भरते वक्त अगर कोई गलती की है तो अभी भी आपके पास टाइम है कि आप आयोग के ऑफिस में जाइए और वहां पर अपनी गलती को अभी तक ठीक करवा सकते हैं, अभी आपके पास टाइम है। तो साथियों I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और जल्दी हम हरियाणा पुलिस की जो तैयारी है अपने चैनल पर शुरू करवाने वाले हैं, तो सभी साथी हमारे से जुड़िए और अपनी तैयारी को मजबूत कीजिए। तो मिलते हैं फिर नई किसी खबर के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।